हेलो एवरीवन, आज हम क्लास 12 के economics में उपभोक्ता के व्यवहार सिद्धांत के पुनरावृत्ति नोट्स लेकर आए हैं। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो ये हैं कि मानव आवश्यकताएं सीमित हैं, परंतु उन्हें पूरा करने के लिए संसाधन सीमित है। इसी प्रकार उपभोक्ता की इच्छाएं असीमित हैं, परंतु उन इच्छाओं को पूर्ण करने के साधन सीमित हैं। सेकंड है, उपभोक्ता संतुलन में ये हम अध्ययन करेंगे कि किस प्रकार एक विवेकशील उपभोक्ता अपनी सीमित आय को असीमित इच्छाओं की पूर्ति में आवंटित करता है। उपभोक्ता संतुलन की व्याख्या दो आधारों पर की जा सकती है। एक है उपयोगिता विश्लेषण अल्फ्रेड मार्शल द्वारा दिया गया था, जबकि तटस्थता विश्लेषण J.R. Hicks के द्वारा दिया गया। उपयोगिता विश्लेषण संख्यात्मक उपयोगिता पर आधारित है और तटस्थता वक्र विश्लेषण क्रम सूचक उपयोगिता पर आधारित है। उपयोगिता की अवधारणा, किसी वस्तु की मानव इच्छा को पूर्ण संतुष्ट करने की क्षमता को उपयोगिता कहा जाता है। अन्य शब्दों में एक वस्तु की इच्छा पूर्ण करने की क्षमता का नाम है ये। उपयोगिता की विशेषताएं। उपयोगिता की संख्यात्मक रूप से व्यक्त नहीं किया जा सकता है। उपयोगिता व्यक्ति प्रति व्यक्ति, समय प्रति समय, परिस्थिति प्रति परिस्थिति भिन्न भिन्न होती है। उपयोगिता एक मनोवैज्ञानिक अवधारणा है। कुल उपयोगिता तथा सीमांत उपयोगिता। कुल उपयोगिता ये एक वस्तु की सभी इकाइयों का उपभोग करने से प्राप्त होने वाली उपयोगिता का कुल जोड़ है। जैसे अगर किसी वस्तु की 4 इकाई का उपभोग किया जाता है और एक इकाई से 10 यूटिल, दूसरी से 9 यूटिल, तीसरी से 8 यूटिल और चौथी से 7 यूटिल उपयोगिता मिल रही है, तो कुल उपयोगिता इन सबका योग होगा, यानी 10 + 9 + 8 + 7 टोटल 34 यूटिल होगी। सीमांत उपयोगिता किसी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई का उपभोग करने से प्राप्त होने वाली अतिरिक्त उपयोगिता को सीमांत उपयोगिता कहा जाता है। उदाहरण के लिए यदि किसी वस्तु की 5 इकाई के उपभोग से 40 यूटिल उपयोगिता मिलती है और छठी इकाई का उपयोग करने पर 45 यूटिल उपयोगिता मिलती है, तो सीमांत उपयोगिता क्या होगा? 45 में से 40 घटा देंगे, छठी इकाई में से पाँचवीं इकाई का उपयोगिता घटा दिया जाएगा तो 5 यूटिल होगी। इसलिए nth इकाई की सीमांत उपयोगिता होती है n इकाइयों की कुल उपयोगिता, फिर उसके बाद लिखेंगे -n - 1 इकाइयों की कुल उपयोगिता। तो इसका फॉर्मूला है MVN बराबर TUN minus TVN minus 1। तो इसको जो है हम यहाँ पे बराबर का चिन्ह लगा लीजिएगा MVN के आगे। कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता में संबंध। जब कुल उपयोगिता TU घटती दर से बढ़ती है तो सीमांत उपयोगिता MU घटती जाती है, परंतु धनात्मक रहती है। जब कुल उपयोगिता TU अधिकतम होती है तो सीमांत उपयोगिता शून्य होती है। ये 3 पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। जब कुल उपयोगिता TU घटने लगती है तो सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक हो जाती है। यहाँ पे टेबल में देखिए कि यहाँ पे आपको मात्रा जो दी हुई है 0 से लेके 7 तक दी हुई है फर्स्ट कॉलम में, और कुल उपयोगिता दी है TU second column में 0, 20, 35, 45, 50, फिर 50, फिर 45, फिर 35। तो शुरू में 50 तक उपयोगिता, कुल उपयोगिता बढ़ रही है और बाद में घट रही है। फिर सीमांत उपयोगिता निकालने के लिए पहले कॉलम में तो 0 डैश रहेगा, बिल्कुल उसमें कोई परिवर्तन नहीं है। दूसरे कॉलम की सीमांत उपयोगिता निकालने के लिए सेकंड कॉलम की कुल उपयोगिता में से फर्स्ट कॉलम की कुल उपयोगिता घटा लेंगे तो 20 आएगा। इसी प्रकार हम थर्ड कॉलम की सीमांत उपयोगिता निकालने के लिए थर्ड कॉलम की कुल उपयोगिता में से सेकंड कॉलम की कुल उपयोगिता घटा लेंगे, यानी 35 में से 20 घटाएंगे तो 15 आ जाएगा। तो इस तरह से हम सारी उपयोगिता, कुल उपयोगिता से सीमांत उपयोगिता की गणना कर लेंगे। इस तालिका से स्पष्ट है कि 4 इकाई तक TU घटती दर से बढ़ रहा है तो MU घट रहा है। MU मतलब मार्जिनल यूटिलिटी, TU मतलब टोटल यूटिलिटी, कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता को ये दर्शाता है। तो ये सकारात्मक है। पांचवी इकाई पे TU अधिकतम है तो MU शून्य है, तो ये ग्राफ से आप देख सकते हैं। छठी इकाई से TU घटने लगा तो MU ऋणात्मक हो गया। तो ये दोनों ग्राफ में इसका प्रदर्शन है। फिर आता है हासमान सीमांत उपयोगिता का नियम। इस नियम के अनुसार जैसे जैसे एक वस्तु की अधिक इकाइयों का उपयोग किया जाता है वैसे वैसे उस वस्तु से प्राप्त होने वाली सीमांत उपयोगिता कम हो जाती है। जो चीज़ हमारे पास जितनी अधिक है उतना हम उस चीज़ से अधिक मात्रा को कम पाना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपकी तालिका दी हुई है, इसमें जो है मात्रा दी हुई है आइसक्रीम की 1 से लेके 8 तक और सीमांत उपयोगिता दी है। तो 1 पे सीमांत उपयोगिता ज़्यादा है, 10 है। 2 आइसक्रीम खा लिया आपने, 2 आइसक्रीम ले ली तो उसकी सीमांत उपयोगिता घट जाएगी। इसी तरह निरंतर नीचे घटती रहेगी और सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक हो जाएगी। इस एक और ग्राफ नीचे बना है, उसमें जो है सैचुरेशन पॉइंट बना है जहाँ पे सीमांत उपयोगिता जो है 0 हो गई है। और ये आपका ग्राफ बना है मात्रा और सीमांत उपयोगिता के बीच में। उपभोक्ता संतुलन एक वस्तु की स्थिति में, एक वस्तु की स्थिति में उपभोक्ता तब संतुलन में होता है जब दो शर्तें पूरी करता है। MUP बराबर MUM, MUM बराबर मुद्रा की सीमांत उपयोगिता है और MUN बराबर वस्तु इंटू वस्तु X की सीमांत उपयोगिता है और PN वस्तु X का मूल्य यानी वस्तु की सीमांत उपयोगिता वस्तु की कीमत जो है MUN घट रहा है। दो वस्तुओं की स्थिति में MUX MUY PY बराबर MUM होता है। यहाँ पे एक तालिका बनी हुई है जिसमें मात्रा की इकाई दी हुई है, मात्रा इकाइयों में दी हुई है 1 से 6 तक। सीमांत उपयोगिता जो है घट रही है, 20 है, 15 है, 10 है और इसका अंतर जो है इसमें जो है आपकी कीमत जो है वो निश्चित है। तो इसका वक्र जो बनेगा उसमें ये बन जाएगा मात्रा और सीमांत उपयोगिता के बीच में ये जहाँ पे ई है ये उपभोक्ता का संतुलन बिंदु होगा। फिर उपभोक्ता संतुलन दो वस्तु की स्थिति में क्या होता है? अधिकतर परिस्थिति में उपभोक्ता अपनी आय कई वस्तु पे खर्च करता है। ये दो वस्तुओं की उपभोक्ता संतुलन स्थिति कई वस्तुओं तक विस्तृत की जा सकती है। एक वस्तु के उपभोक्ता संतुलन स्थिति में MUP बराबर MUM, जहां MUN बराबर वस्तु X की सीमांत उपयोगिता और PN वस्तु X की कीमत, MUM मुद्रा की सीमांत उपयोगिता है। अर्थात प्रत्येक वस्तु के लिए उपभोक्ता संतुलन के लिए ये सत्य होगा कि MUM बराबर MUM dash dash second है P। इसके बाद है फर्स्ट और सेकंड के आधार पर कहा जा सकता है कि दो वस्तुओं के लिए उपभोक्ता संतुलन वहाँ होगा जहाँ दो शर्तें पूरी होती हैं, यानी MUM की तरफ आता है, M जो है MUM की तरफ आता है, P MUN की तरफ जाता है और MUI घट रहे हों। तो यहाँ तक आज हमने आपको बताया है, इसके आगे का पार्ट 2 वीडियो नेक्स्ट उसमें डालेंगे। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं उसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। Thank you very much.